दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे DC versus CSK dream11 team, dream11 team of today match, today match dream11 team के बारे में। तो दोस्तों फर्स्ट क्वालिफायर मुकाबला है और इस मुकाबले का हम पूरा डीपली ग्रैंड लीग एनालाइज करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबा लेना। पिच के बारे में बात करें तो मुकाबला दुबई के विकेट पर खेला जाएगा और इस विकेट के ऊपर दोस्तों सेकंड इनिंग में बैटिंग करना आसान रहता है अगर हम बात करें बैट फर्स्ट की। और जो पेसर्स गेंदबाज है दोस्तों उनको 80% विकेट मिले हैं और दोस्तों चेस करने वाली टीम ने भी 80% मुकाबले विन किए हैं। टोटल 10 मुकाबले हुए हैं, दो मुकाबले बैट फर्स्ट ने और आठ मुकाबले चेस वाली टीम ने विन किए हैं। और स्पिन पेसर्स को कंपेयर करेंगे तो स्पिनर्स को 35, पेसर्स को अट्ठासी विकेट मिले हैं। और आप देखोगे दोस्तों फर्स्ट इनिंग में 74 विकेट गिरे हैं यानी चौहत्तर विकेट, और सेकंड इनिंग में दोस्तों चौवन विकेट गिरे हैं, यानी दोस्तों चेस करने वाली टीम को यहाँ पर एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले यहाँ पर बॉलिंग करना चाहेगी। बाकी पिच को लेकर जो भी फ्रेश इन्फॉर्मेशन होगी वो मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में, और टेलीग्राम ज्वाइन करने का लिंक मिलेगा आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। पिछले सीजन दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर जो पहला क्वालिफायर मुकाबला खेला गया था उसमें मुंबई की टीम ने काफ़ी बड़ा टारगेट रखा, 200 रन बनाए थे, पाँच खिलाड़ी आउट हुए। तो दोस्तों रन लगाने के चक्कर में दिल्ली कैपिटल की टीम है वो एक सौ तिरालीस रन ही बना पाई थी और आठ खिलाड़ी उनके आउट हुए थे। हेड टू हेड के बारे में बात करें दोनों टीमों के बीच दोस्तों 25 मुकाबले हुए हैं, 15 मुकाबले चेन्नई सुपर किंग ने, 10 मुकाबले दोस्तों दिल्ली कैपिटल ने विन किए हैं। थोड़ा सा दोस्तों पिछले चार पांच मुकाबले अगर देखें तो चेन्नई ने 136 बनाए थे, रायडू ने 55 रन सबसे ज़्यादा बनाए थे, जडेजा और शार्दुल ठाकुर को दो दो विकेट मिले। दिल्ली कैपिटल की टीम ने यह मुकाबला चेस करते हुए तीन विकेट से विन किया था, जिसमें शिखर धवन ने उनचालीस, हिटमैन ने अट्ठाईस रन बनाए और अक्षर पटेल को दो विकेट मिले थे। दूसरा मुकाबला चेन्नई ने एक सौ अट्ठासी रन बनाए थे, इसमें मोइन अली ने छत्तीस, रैना ने चौवन बनाए, शार्दुल ठाकुर ने दो विकेट निकाले। दिल्ली कैपिटल की ओर से दोस्तों टीम ने काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्म किया था, पृथ्वी शॉ और शिखर धवन ने बहत्तर और पिचासी रन बनाए और दिल्ली ने यह मुकाबला सात विकेट से विन किया था, जिसमें आवेश खान को दो विकेट मिले थे। इसके बाद चेन्नई सुपर किंग ने दोस्तों एक सौ उन्यासी रन बनाए थे, फाफ डुप्लेसिस ने अट्ठावन, रायडू ने पैंतालीस नाबाद, जडेजा ने तैंतीस, दीपक चार को दो विकेट मिले। दिल्ली कैपिटल ने यह मुकाबला एक बार फिर से दोस्तों शिखर धवन की एक सौ एक रन की पारी के बदौलत पाँच विकेट से विन किया, जिसमें नोरकिया को बॉलिंग में दो विकेट मिले थे। इसके बाद दिल्ली कैपिटल ने एक सौ पचहत्तर रन बनाए, पृथ्वी शॉ चौंसठ, ऋषभ पंत ने सैंतीस, धवन ने पैंतीस बनाए, रबाडा और नोरकिया ने तीन और दो करके पांच विकेट निकाले थे। और चेन्नई की टीम एक सौ इकतीस बना पाई थी, जिसमें डुप्लेसिस ने तियालीस रन बनाए थे और पीयूष चावला उस टाइम अवेलेबल थे, दो विकेट निकाले थे।
और चेन्नई सुपर किंग का जो फिफ्थ मुकाबला देखोगे दोस्तों दोनों टीमों के बीच हेड टू हेड, तो चेन्नई सुपर किंग ने 150 बनाए, डुप्लेसिस ने 50, दीपक चाहर ने 2 विकेट, जडेजा और ब्रावो ने भी 2-2 विकेट निकाले थे। दिल्ली कैपिटल एक सौ सैंतालीस बना पाई थी, ऋषभ पंत ने सबसे ज़्यादा 38 रन बनाए। पिछले 5 मैच अगर हम देखेंगे दोस्तों तो दिल्ली कैपिटल की टीम है वो थोड़ी सी यहाँ पे हावी नजर आई है। बाकी दोस्तों अभी हम बात करेंगे प्लेयर बैटल की। उससे पहले अगर आपको वीडियो दोस्तों पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों सुरेश रैना है अक्षर पटेल के सामने, स्ट्राइक रेट ठीक ठाक है, 131 का है, 48 गेंदों में 63 रन बनाए हैं, लेकिन 2 बार आउट कर चुके हैं। फाफ डुप्लेसिस दोस्तों रबाडा के सामने काफ़ी फंसते हैं, 28 गेंदों में ये सिर्फ 31 रन बने हैं और 3 बार रबाडा इनको आउट कर चुके हैं। इस ग्राउंड के ऊपर अक्षर पटेल ने 71 गेंदों में 79 रन देकर 3 बार डुप्लेसिस को आउट किया है। तो डुप्लेसिस दोस्तों दो गेंदबाजों के सामने काफ़ी फंस रहे हैं, रबाडा और अक्षर पटेल के सामने। यानी जिस ग्रैंड लीग में आप डुप्लेसिस को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने का सोच रहे हैं तो वहाँ से रबाडा और अक्षर पटेल को बिल्कुल आप ड्रॉप कर सकते हैं। रॉबिन उथप्पा का देखा जाए तो रविचंद्रन अश्विन ने 95 गेंदों में 124 रन देकर दोस्तों 7 बार आउट किया है। बाकी दोस्तों उथप्पा वगैरह है वो इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, शायद इनकी जगह रैना भी आ सकते हैं। मोइन अली के बारे में बात करें तो अक्षर पटेल ने 14 गेंदों में 15 रन देकर 2 बार मोइन अली को आउट किया है और इसी ग्राउंड के ऊपर भी किया है दोस्तों लास्ट मैच में। अश्विन का देखोगे दोस्तों तो मोइन अली है वो स्पिन गेंदबाजों के सामने स्ट्रगल करते हैं। अश्विन के सामने 20 गेंदों में 30 रन जरूर बनाए हैं, लेकिन 2 बार मोइन अली आउट भी हुए हैं। अंबाती रायडू को भी दोस्तों यहाँ पे रविचंद्रन अश्विन 70 गेंदों में 88 रन देकर 4 बार आउट कर चुके हैं। तो दोस्तों आप देखोगे अश्विन का तीन गेंद तीन प्लेयर्स के सामने काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, तो हो सकता है रविचंद्रन अश्विन आज आपके लिए ग्रैंड लीग में एक डिफेंशियल पिक बन सकती है, तो ज़रूर से आप अश्विन के ऊपर आज ध्यान देके चल सकते हैं। अभी दिल्ली के प्लेयर्स का देखते हैं दोस्तों प्लेयर बैटल, तो शिखर बेफिक्र धवन, डीजे ब्रावो ने 64 गेंदों में 93 रन देकर 2 बार आउट किया है, ठीक ठाक स्ट्राइक रेट है। शार्दुल ठाकुर ने 44 गेंदों में 69 रन देकर 2 बार आउट किया है। तो दोनों के सामने दोस्तों शिखर धवन ऐसा नहीं कि ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं, क्योंकि बैटिंग भी अच्छी रही है, 130 प्लस का स्ट्राइक रेट है, तो ज़्यादा दोस्तों प्रॉब्लम वाली बात नज़र नहीं आ रही है। पृथ्वी शॉ ये दोस्तों काफ़ी फंसे हैं, 56 गेंदों में 62 रन बनाए हैं दीपक चहर के सामने और 6 बार दीपक चहर पृथ्वी शॉ को आउट कर चुके हैं। तो दीपक चहर को दोस्तों कमजोरी पता है, थोड़ा सा दोस्तों एक्स्ट्रा पेस के साथ अगर बाउंस टाइप की बॉलिंग डालें तो वहाँ पर पृथ्वी शॉ फंसते हैं। इनके बाद यहाँ पे स्टेन स्मिथ हैं, जडेजा ने दोस्तों 75 गेंदों में 70 रन देकर 5 बार आउट किया है, इस ग्राउंड के ऊपर भी अपना शिकार बना चुके हैं। तो स्मिथ की भी दोस्तों काफ़ी कमजोरी जडेजा को पता है, 5 बार आउट कर चुके हैं, स्ट्राइक रेट भी 100 से कम का है। ऋषभ पंत के सामने जडेजा देखिए तो जडेजा की पिटाई जरूर हुई है, 38 गेंदों में 59 रन बनाए हैं पंत ने, 2 बार जडेजा ने आउट भी किया है। तो ज़्यादा दोस्तों ऋषभ पंत है वो ज़्यादा परेशान नहीं होते, रन भी लगाते हैं, तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अभी हम ग्रैंड लीग टीम के बारे में बात करें उससे पहले दोस्तों आपको बता देता हूँ हमारी जो फाइनल टीम रहेगी वो दोस्तों पिच और टॉस के ऊपर डिपेंड रहती है और वो मिलेगी आपको हमारे Telegram Channal में।
और टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दोस्तों दो लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे। अगर लिंक बाय द वे काम ना करे तो आप सीधा टेलीग्राम में जाके भी हमें सर्च कर सकते हैं। आपको टेलीग्राम में जाकर टाइप करना है डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सीधा सर्च करके जुड़ जाना है टेलीग्राम के अंदर। अभी दोस्तों सीधा ग्रैंड लीग टीम्स के बारे में बात करते हैं। तो माही को रखा है मैंने विकेट कीपिंग में फर्स्ट ग्रैंड लीग में, शिखर धवन, रायडू, डुप्लेसिस, पृथ्वी शॉ, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, आवेश खान, रबाडा, शार्दुल ठाकुर और नोरखिया को मैंने रखा है बॉलिंग डिपार्टमेंट में। कैप्टन अभी के लिए रविंद्र जडेजा, वाइस कैप्टन मैंने रबाडा को ट्राई किया है। दूसरी जो टीम है दोस्तों उसमें ऋषभ पंत हैं, इनके बाद शिखर वेफिकर हैं, अंबाती रायडू हैं, Faf du Plessis, Shreyas Iyer, Gaikwad, Axar Patel, Hazlewood, Avesh Khan, Shardul Thakur, Nortje को ट्राई कर रहा हूँ। कैप्टन मैंने डुप्लेसिस, वाइस कैप्टन मैंने शिखर को बनाया है। और जो मेरी फाइनल और तीसरी ग्रैंड लीग की टीम है उसमें ऋषभ पंत है मेरे विकेट कीपर, बैटिंग में Robin Uthappa, Shikhar Dhawan, du Plessis, Hetmyer, Ravindra Jadeja, DJ Bravo, Axar Patel, Avesh Khan, Shardul Thakur और नोरखिया को मैं ट्राई कर रहा हूँ। कैप्टन दोस्तों मेरे रहेंगे शार्दुल ठाकुर और वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे आवेश खान को बनाया है। बाकी दोस्तों हमारी जो भी फाइनल अपडेटेड टीम होगी वो पूरी तरह से दोस्तों जैसे ही टॉस अपडेट आ जाएगी और दोस्तों पिच रिपोर्ट आ जाएगी उसके बाद हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको मिल जाएगी। तो टेलीग्राम को दोस्तों बिल्कुल भी मिस मत करना, लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को भी वीडियो शेयर कर सकते हैं। Thank you friends, all the best.